Japanese language में बिल्कुल ज़ीरो से एडवांस करियर तक और उसके बाद भी अपने करियर को एडवांसमेंट तक कैसे लेके जाएं, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे तीन स्टेप्स में। वन टू थ्री तीनों स्टेप्स को अगर मैं टाइमलाइन से भी डिवाइड करूं तो आप स्टेप नंबर वन में एक डेढ़ साल का टाइम मान सकते हैं, स्टेप नंबर टू और थ्री में तीन तीन महीने का टाइम मान सकते हैं। तो टोटल दो या फिर कह सकते हैं ढाई साल में आप एक बहुत अच्छी सैलरी और एक बहुत अच्छा career with future prospects Japanese language में आप कर सकते हैं बिल्कुल ज़ीरो से। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। Welcome to Nihongo Max, मेरा नाम है Ravi. Step number one, step number one obviously Japanese language को सीखना। अगर जिन्होंने थोड़ी बहुत Japanese language सीखी है या फिर बिल्कुल भी नहीं सीखी है, तो जैसे कि मैंने पहले भी videos में बताया हुआ है कि आप इसको एक बहुत अच्छा करियर ऑप्शन मान के सीखें। ये सारी बातें बेकार की हैं कि Japanese language बहुत मुश्किल है, इसको ऐसे सीखना चाहिए वैसे सीखना चाहिए। सभी पढ़ाई की तरह, सभी फॉरेन लैंग्वेज की स्टडीज़ की तरह Japanese language भी उसी तरह से मेहनत और डिसिप्लिन मांगती है। और आपको जो शेड्यूल मैंने डिवाइड करके पिछले videos में समझाया हुआ है या फिर nihongomax डॉट कॉम पर हमने शेड्यूल को डिवाइड करके पढ़ाई को बांटा हुआ है, जिसमें ऑडियोज़ videos सब कुछ आप देख के Japanese language को सीख सकते हैं। तो आप ये अपने आप रिकॉन कर सकते हैं, अपने आप आप एस्टिमेट लगा सकते हैं कि दो साल में या फिर डेढ़ साल में आप एक ऐसे लेवल तक पहुंच सकते हैं जिसमें Japanese language में चाहे आपको इंटरव्यू देना हो या इंटरप्रिटेशन, फ्रीलांसिंग वर्क कराना हो, ट्रांसलेशन करनी हो, वर्क फ्रॉम होम करना हो, आप इस लेवल को बड़े आराम से अचीव कर सकते हैं अगर आपने अपने डिसिप्लिन को फॉलो किया है। तो ये था स्टेप नंबर वन। इसको और भी अगर मैं इलेबोरेट करूं मतलब काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन अगर आप मेरे पहले वाले videos देखें तो मैंने अच्छी तरह से समझाया हुआ है कि Japanese language की पढ़ाई को सक्सेसफुली कैसे करें। बात आती है अब स्टेप नंबर टू की। <clears throat> स्टेप नंबर टू जो है वो थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसमें आपको ना सबसे पहले इंटरव्यूज़ के लिए स्पेसिफिकली प्रिपेयर करना पड़ता है, जिसमें लगभग एक महीना मैं कहूँगा एक बच्चा पूरी तरह से मेहनत करे तो लग जाता है। अगर इंटरव्यू के क्वेश्चंस जैसे कि जीको chokai, शिबोदोकी वगैरह, जो कि मैंने अपने videos में भी समझाया, nihongomax डॉट कॉम पर भी समझाया हुआ है, को आप प्रिपेयर कर सकते हैं एक महीने में। जिसमें अगर आपको ये लगे कि मैं अभी फ्रेशर हूँ तो मैं अपने आपको कैसे जस्टिफाई करूँ कि मैं अपने Japanese language को यूज़ करके एक सक्सेसफुल वर्क कर सकता हूँ, तो वो इंपॉर्टेंस रखता है आपकी Japanese language proficiency for interview. ठीक है, इंटरव्यू के लिए अगर आप प्रिपेयर कर सकते हैं अपने तीन चार क्वेश्चंस को, तो इंटरव्यूअर्स को फ्रैंकली स्पीकिंग इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता फ्रेशर्स को भी हायर करने के लिए जितना वो एक्सपीरियंस होल्डर्स को हायर करते हैं। एक्सपीरियंस होल्डर्स क्यों हायर किए जाते हैं? क्योंकि यूजुअली जैसे ट्रांसलेशन वर्क, इंटरप्रिटेशन वर्क, इसमें Japanese language के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, जैसे कि मैच्योरिटी लेवल, एटीट्यूड देखा जाता है और टाइम को फॉलो करना, डिसिप्लिन को फॉलो करना, ये सब चीज़ें देखी जाती हैं। तो वो सब चीज़ें Japanese language सीखते सीखते आपको आ जाएंगी, क्योंकि Japanese culture अपने आप में ये चीज़ें आपको सिखाता है। इसके बाद आता है step number three. Step number three तब आता है जब आपको एक पहली जॉब मिल गई है, चाहे आपका एनुअल पैकेज आठ लाख का है, छः लाख का है, दस लाख का है, डज not matter. आप उस जॉब को अगर एक साल, <clears throat> डेढ़ साल, दो साल अच्छी तरह से सक्सेसफुली कर पाते हैं तो स्टेप नंबर थ्री आपके लिए बहुत बहुत ईजी हो जाता है। इसमें दो चीज़ें पैरेलली आपको करनी पड़ेंगी। पहली बात तो एडवांस लेवल के JLPT को क्लियर क्लियर करना पड़ेगा, जैसे कि एन वन लेवल या फिर एन टू लेवल, और इसके साथ साथ आपको एडवांस इंटरव्यू स्किल्स को भी थोड़ा सा ब्रशअप करना पड़ेगा, जिसमें आपसे ये पूछा जाएगा कि अभी तक आपने Japanese language से जो काम किया है उसमें क्या-क्या मुश्किलें आई आपको, आपने उन मुश्किलों को किस तरह से ओवरकम किया। जैसे शिबोदोकी और जीको पी आर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड होता है, तो आप उसकी प्रिपरेशन पहले से ही शुरू कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपने एक साल अगर वर्क किया हुआ है तो आपको ये सब चीज़ें ऑलरेडी वो कंपनी ही सिखा देगी। तो स्टेप नंबर थ्री इतना मुश्किल नहीं है। पैरेलली दूसरी चीज़ आपको ये करनी पड़ेगी कि आपको थोड़ी सी IT vocabulary और थोड़ी सी ऑटोमोबाइल वोकेबलरी को याद रखना पड़ेगा। <clears throat> अब जब स्टूडेंट्स मुझसे कहते हैं कि IT vocabulary तो बहुत ज़्यादा है, तीन हज़ार चार हज़ार वर्ड्स हैं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री तो और भी ज़्यादा वास्ट है, इसमें छः छः हज़ार वर्ड्स होते हैं, तो मैं हमेशा उनको ये चीज़ कहता हूँ कि आपको ना ये चीज़ पहले से ही नहीं सीखनी कि भाई मैं पहले तीन हज़ार चार हज़ार वर्ड्स याद करूँ तब जाके मैं एडवांस लेवल का इंटरव्यू दूँ और हाई सैलरी पैकेज को डिमांड करूँ। जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपने जितना भी सीखा हुआ है, मान लीजिए आप IT industry में काम करते हो तो ऑलरेडी आप प्रिपेयर्ड हैं उसके लिए, आपको सिर्फ तीन सौ चार सौ वर्ड्स आते हैं, ठीक है। जैसे हम मान लीजिए नॉर्मल एक ईमेल की बात करें तो उसमें इनबॉक्स होता है, सेंट आइटम्स होता है, ठीक है, ड्राफ्ट्स होते हैं, कंपोज होता है, तो यही सब IT में काम आता है। उसके बाद अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर उसमें जाएं, सॉफ्टवेयर वोकेबलरी के अंदर जाएं, तो उसमें भी जैसे इंस्टॉलेशन करना, ठीक है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना, एप्लीकेशन को डिलीट करना, यही सब अगर आपने थोड़ा सा ब्रशअप कर लिया, ठीक है। इस तरह से अगर हम ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की बात करें तो शॉप फ्लोर क्या होता है, पेंट शॉप किसको कहते हैं, ठीक है, प्रोक्योरमेंट किसको कहते हैं, डिलीवरी किसको कहते हैं, तो ये बेसिक चीज़ों के बाद ही आप अपनी वो मतलब एडवांस इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा तीन तीन हज़ार वर्ड्स याद करने की ज़रूरत नहीं है। ये स्टेप थ्री में आपको इसलिए समझाना चाहता हूँ क्योंकि काफ़ी बार मेरे पास क्वेश्चन आता है कि हम एडवांस जॉब कैसे पकड़े, मेरा सिर्फ आठ लाख का पैकेज है, मेरे दोस्तों का पंद्रह लाख का पैकेज है, मैं कैसे वो लेवल अचीव करूँ। तो इसके लिए मुझे लगा कि ये चीज़ मैं आपको ये चीज़ वीडियो के थ्रू समझा पाऊँ, मतलब ये एडवांस एडवांस के स्टूडेंट्स के लिए ये नॉलेज है, लेकिन अगर बेसिक के स्टूडेंट्स भी अभी से ही ये चीज़ समझ के मोटिवेटेड रहेंगे कि अगर हम बेसिक को पार कर गए तो एडवांस पार करना इतना मुश्किल नहीं है, तो I think हम लोग आ, मतलब आ, इस चीज़ को कलेक्टिवली अप्रोच करके हम आ, इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं। इसको अचीव करना इतना भी मुश्किल नहीं है। देखिए, कभी भी कोई भी चीज़ मुश्किल होती है या कोई भी चीज़ आसान होती है तो बहुत ज़्यादा ना इसमें डिफरेंस नहीं होता। डिफरेंस किस चीज़ में होता है? आपके देखने के नज़रिए पर होता है, आपके देखने के एटीट्यूड पर भी होता है। कोई कह सकता है पेंटिंग या आर्ट वगैरह ये बहुत ही मुश्किल है या ये बहुत ही आसान है, तो आसान मुश्किल वो भी नहीं है, देखने वाले के नज़र पर डिपेंड करता है। या फिर आप अगर आप कहें कि IT बहुत मुश्किल है, प्रोग्रामिंग बहुत मुश्किल है, कोडिंग बहुत मुश्किल है, तो ये कुछ लोग कहेंगे नहीं बहुत आसान है, कुछ लोग कहेंगे नहीं बहुत ही मुश्किल है। ठीक है, तो आसान मुश्किल कुछ नहीं होता, आप करके देखिए। जो हमारे एडवांस के स्टूडेंट्स हैं या बेसिक के स्टूडेंट्स हैं, जो भी मतलब Japanese language के स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने इसी पाथ को फॉलो किया है। और यही पाथ मैं आपको बार बार इसलिए बताना चाहता हूँ क्योंकि चाहे आपको मुश्किल लगे लेकिन सही पाथ यही है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि nihongomax डॉट कॉम को भी आपने अच्छी तरह से देखा होगा, जिसमें शुरू से लेकर आखिर तक मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है हिंदी में इन चीज़ों को समझाने की, along with every every explanation of Japanese word, particle, grammar, everything. ठीक है, तो अगर आप उसको एक बार देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इससे Japanese language सीखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। All the best.